Hello friends, welcome our YouTube channel Khan sister seven eight six. तो स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Khan sister seven eight six में। तो आज मैं आपको बताऊंगी यूरिक एसिड के बारे में और उससे निजात पाने के बारे में। तो उसके लिए आपको अजवाइन की ज़रूरत होगी, तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, थोड़ा भी स्किप ना कीजिएगा। मैं आपको बताऊंगी यूरिक एसिड क्या होता है, कैसे होता है और इसको आप कैसे घरेलू उपाय के ज़रिए दूर कर सकते हो। तो वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा, थोड़ा भी स्किप ना कीजिएगा। और अगर आप चैनल पर नए हो तो हमारी चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब और साइड में जो बेल आइकन का निशान है उसको भी क्लिक कर दीजिए ताकि हमारे आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। और हमारी वीडियो को आप आपके दोस्तों और रिश्तेदारों में जितना हो सके उतना शेयर कीजिए, क्योंकि हम एक नई यूट्यूबर है, हमें आपके साथ की सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। तो प्लीज़ गाइज़ हमारा सपोर्ट बने और हमें हम और आप मिलके एक नई यूट्यूब फैमिली बनाएंगे। तो प्लीज़ गाइज़ हमारा सपोर्ट बने और हमारी वीडियो को जितना हो सके आप आपके दोस्तों रिश्तेदारों को शेयर कीजिए और उनसे भी हमारे चैनल को सब्सक्राइब करवाइए। तो चलो चलते हैं टॉपिक की तरफ। यूरिन एसिड की वजह से क्या होता है कि हमें थकान होती है, हमारे एंकल में दर्द होता है, हमारे जोड़ों में दर्द होता है और वो हमें थकान रहती है। और अगर हम इस पर सही वक्त पे ध्यान नहीं देते तो ये और बड़ी बीमारी का कारण बन जाता है। तो अब मैं बताती हूँ कि ये होता क्यों है। ये इसलिए होता है, क्या होता है कि हम जो भी खान पान जैसे सी फूड हुआ या फास्ट फूड हुआ या कुछ अल्कोहल हुआ, मीट हुआ, ये सब प्यूरिन रिच होते हैं। प्यूरिन जब डाइजेस्ट होते हैं और हमारी बॉडी में जाते हैं तो यूरिन एसिड जो है उसका एक बाय प्रोडक्ट है, बट हमारी बॉडी उसे फ्लश आउट कर देती है। पर जब ज़्यादा मात्रा में ऐसा हो जाता है तो फिर ये फ्लश आउट नहीं होता, ये हमारी बॉडी में इकट्ठा होना शुरू हो जाता है। और जब ये इकट्ठा होना शुरू हो जाता है तो हमें हाई बीपी हो जाता है, थकान होती है, एल्कर में दर्द होता है और इससे हमारी बॉडी में दर्द होता है, वेट ज़्यादा हो जाता है और बहुत सारी दिक्कतें होने लग जाती है। पहले तो छोटी बीमारी और अगर इस पर ध्यान नहीं दिया जाए तो धीरे धीरे ये बड़ी बीमारियों को भी न्योता दे देता है। तो इसके लिए हमें हमारी बॉडी को डिटॉक्स करना बहुत ज़रूरी है। हमारा वेट अगर ज़्यादा है तो कम करना बहुत ज़रूरी है और हमारे खान पान पे ध्यान देना ज़रूरी है और हमारी जो लाइफ स्टाइल में उसमें भी हमें परिवर्तन लाना ज़रूरी है। तो चलते अब घरेलू उपाय की तरफ। तो अगर ये अगर आप ये आपके इकट्ठा होना शुरू ही हुआ, मतलब इकट्ठा हुआ ही नहीं है और आपको ऐसा लगता है कि हो सकता है ऐसा, आपको हल्का हल्का ऐसा फील हो रहा है, तो आप क्या कीजिए, एक चम्मच अजवाइन लीजिए और एक चम्मच अजवाइन को एक गिलास पानी में अच्छी तरह से मिक्स करके रात भर के लिए रख दे और सुबह उसको पी ले।
ये ऐसा आप दस दिन में एक बार करें, अगर आपके इकट्ठा अभी होना शुरू नहीं हुआ है तब। और अगर आपके इकट्ठा हो चुका है तो अब आप, तब आपको क्या करना है कि यही रेमेडी को आपको डेली लेना है। तो शुरू में आप पाँच से छः दिन तक यही रेसिपी रेमेडी आप लें और फिर एक दिन का गैप लें और फिर आप छः, पाँच छः दिन तक फिर आप ये लें, तो जो आपका यूरिक एसिड इकट्ठा हुआ है वो बाहर होना शुरू हो जाएगा और इससे आपको बहुत फ़ायदा होगा। इसके अलावा भी आपको आपके लाइफ स्टाइल में परिवर्तन करना बहुत ज़रूरी है और आपकी जो भी खान पीन है उसमें भी आपको ऐसे प्रोडक्ट और ऐसी चीज़ें ना खाएं जो यूरिक एसिड बढ़ाता है। तो ये चीज़ आपको करना बहुत ज़रूरी है। तो मेरे मेरे प्यारे व्यूवर्स, आपको ये वीडियो कैसी लगी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा और हमारे वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। हम एक नई यूट्यूबर है, हमें आपके साथ की सपोर्ट की बहुत ज़रूरत है। तो दुआओं में याद रखिएगा, हम भी आपको दुआओं में याद रखते हैं। हम आपके लिए रोज़ नई नई वीडियो लाते रहते हैं, कुछ डी आई वाई, कुछ होम रेमेडीज़, बहुत कुछ। तो प्लीज़ गाइस हमारा सपोर्ट बने। Thank you guys.